ग्राम पंचायत स्तर पर आयोजित जन चौपाल शिकायतों के निस्तारण में कितना मददगार साबित होंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल जन चौपाल में जिस तरह शिकायतें आ रही हैं, उससे ये जाहिर हो रहा है कि ग्रामीण स्तर पर पात्र लाभार्थियों को योजनाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है। इसका अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि शनिवार को ब्लॉक कसमंडा की ग्राम पंचायत महोली में आयोजित जन चौपाल में छत्तीस सिर्फ प्रार्थना पत्र आए, जिन्हें वृद्धावस्था और विधवा पेंशन योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में अन्य योजनाओं की जमीनी सच्चाई का अंदाजा लगाया जा सकता है। ग्राम पंचायत महोली में उपायुक्त श्रम रोजगार सुशील श्रीवास्तव की अध्यक्षता में चौपाल आयोजित हुई। उन्होंने बताया कि ग्रामीण स्तर पर सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना एवं मनरेगा जैसी कई प्रमुख योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिनके माध्यम से लाभार्थियों को लाभ प्रदान किए जा रहे हैं। सप्लाई इंस्पेक्टर आलोक ने क्षेत्र में राशन कार्ड से संबंधित भ्रांतियों को दूर किया एवं अपील की जो लोग सक्षम हैं और उनकी आय शहरी क्षेत्र में तीन लाख से ऊपर एवं ग्रामीण क्षेत्र में दो लाख से ऊपर हो, चालू हालत में ट्रैक्टर एवं एक अधिक असलहे या शासन द्वारा जारी पात्रता सूची की अर्हताएं न रखते हों, वो अपना राशन कार्ड सौंप दें, जिससे पात्र लोगों को योजनाओं का लाभ मिल सके। समाज कल्याण विभाग से सहायक विकास अधिकारी प्रेमचंद ने पेंशन, सामूहिक विभाग एवं अनुदान संबंधित अन्य विभागों द्वारा संचालित योजनाओं के विषय में जानकारी दी। ग्राम प्रधान महोली धर्मेंद्र सिंह ने आगंतुकों का आभार व्यक्त किया। बीडीओ कसमंडा अजीत कुमार यादव के अलावा ग्राम विकास विभाग, राजस्व विभाग, पंचायती राज विभाग, स्वास्थ्य विभाग, कृषि विभाग, नलकूप विभाग, बाल विभाग एवं पुष्टा आहार, लघु सिंचाई, पशुपालन, जिला युवा कल्याण, सहकारिता विभाग, आपूर्ति विभाग, समाज कल्याण विभाग से अधिकारी उपस्थित रहे, जबकि विद्युत एवं सिंचाई विभाग के अधिकारी अनुपस्थित रहे। बेबी तिवारी, कमलेंद्र सिंह, टिल्लू दादा, श्रीपति मिश्रा, नीलू, अनुज वाजपेयी, इद्रीश, छोटे सिंह, पूर्णेंद्र सिंह, विनोद कश्यप, संतोष राठौर सहित महिलाएं और ग्रामीण मौजूद रहे।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye india.